सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले एक लड़के ने जापान की रहने वाली एक लड़की का दिल जीत लिया और उसके बाद लड़की सात समुंदर पार करके सीधे भारत के उत्तर प्रदेश आई और इस लड़के से शादी करके उसकी दुल्हन बन गई है। शादी पूरे हिंदू रीति रिवाज से उत्तर प्रदेश में ही हुआ, जहां पर लड़की के पूरे परिवार वाले जापान से आए हुए थे और सभी हिंदू रीति रिवाज की संस्कृति को देखकर भावुक हो गए। और उन लोगों ने कहा कि हमने इससे पहले कभी भी भारतीय शादी नहीं देखी थी। भारतीय शादी वाकई में काफ़ी बेहतरीन होती है। ये शादी केवल दो दिलों का मिलन ही नहीं, बल्कि ये शादी दो देशों के संबंध को एक साथ जोड़ता है और अब दो देशों के बीच का ये संबंध सोशल मीडिया पर खूब सुर्खियां बटोर रहा है। सब कुछ आपको विस्तार से बताएंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार, मैं नेहा चौधरी कैमरा पर्सन विशाल के साथ और आप देख रहे हैं Janta Junction. उत्तर प्रदेश के देसी लड़के ने अपनी देसी अंदाज में जापान की एक लड़की का दिल जीता है और उसके बाद अब जापानी लड़की इस ठेठ देसी लड़के से शादी करके दुल्हन बन गई है। लड़के का नाम अजीत त्रिपाठी है, जो पेशे से इंजीनियर हैं। अजीत के पिता का नाम राजेंद्र त्रिपाठी है और वो गांव के किसान हैं। अजीत की पढ़ाई लिखाई बिल्कुल साधारण तरीके से एक सरकारी स्कूल में हुई है और वो मध्यम वर्गीय परिवार से संबंध रखते हैं। तो वहीं दूसरी तरफ जापान की रहने वाली मसाको वेस्टर्न कल्चर को फॉलो करती है और जापान के टाउन में उनकी परवरिश हुई है और बिल्कुल ही विलायती मैम है। वहीं एक देसी लड़के और विदेशी मैम की ये जोड़ी लोगों को खूब पसंद आ रही है और लोग इस शादी को दो दिलों का मिलन ही नहीं बल्कि दो देशों का संबंध बता रहे हैं। मसाको अपने पूरे परिवार के साथ भारत के उत्तर प्रदेश आई और उसके बाद इंजीनियर अजीत त्रिपाठी से शादी रचाई है। शादी बिल्कुल देसी अंदाज में हुआ है, जहां पर अजीत दुल्हा बने थे और मसाको दुल्हन के लिबास में थी और दोनों ने अपने सभी परिवार वालों की मौजूदगी में धूमधाम से शादी की है। अजीत त्रिपाठी के परवरिश के बारे में जब उनके पिता से बातचीत की गई तो उन्होंने बताया कि अजीत की प्रारंभिक शिक्षा और उच्च शिक्षा गांव के सरकारी स्कूल से हुई है और उसके बाद अब वो पिछले आठ सालों से जापान की राजधानी टोक्यो में हिकारी तुलसियन कंपनी में सॉफ्टवेयर इंजीनियर है। तो वहीं दूसरी तरफ मसाको भी टोक्यो में ही ऑनलाइन मार्केटिंग मैनेजर के रूप में काम करती हैं और इन दोनों की मुलाकात काम के सिलसिले में ही हुई थी, लेकिन इसके बाद दोनों अच्छे दोस्त बन गए और अब जब इन लोगों को प्यार हो गया तो इन लोगों ने शादी करने का फैसला लिया। अजीत ने बताया कि शादी तक का सफ़र काफ़ी ज़्यादा मुश्किल था क्योंकि हम पिछले दो सालों से प्यार में हैं और तब से ही हम अपने अपने परिवार वालों को समझा रहे हैं कि हमें शादी करनी है, लेकिन हमारे परिवार वाले इस बात को मानने से इनकार कर रहे थे। अजीत ने बताया कि मेरे परिवार को मसाको के कल्चर से काफ़ी ज़्यादा दिक्कत थी। उन्होंने कहा कि जापान की लड़की भारत में नहीं रह पाएगी, वो एडजस्ट नहीं करेगी। तो वहीं मसाको के परिवार वालों को भी मेरा भारतीय होना अच्छा नहीं लग रहा था, लेकिन हम दोनों ने मिलकर अपने अपने परिवार को अच्छे तरीके से समझाया और अंततः परिवार वालों ने हमारे प्यार को अपना लिया है और अब हम दोनों शादी करने का फैसला ले चुके हैं और अब शादी कर रहे हैं।
अजीत ने कहा कि मेरे परिवार वालों का कहना था कि मसाको को जापान से भारत आना पड़ेगा और उसके बाद हम लोग हिंदू रीति रिवाज से भारतीय संस्कृति में शादी करेंगे और इस बात के लिए मसाको के परिवार वाले भी मान गए और वो लोग जापान से भारत आए। उत्तर प्रदेश में हमारी शादी हुई। अजीत उत्तर प्रदेश के बस्ती ज़िले के दुबौलिया इलाके के रहने वाले हैं और उन्होंने सरकारी स्कूल से अपने इंटर तक की पढ़ाई पूरी की है। इसके बाद पश्चिम बंगाल दुर्गापुर से बीटेक की पढ़ाई की और उसके बाद 2008 से 2012 तक चार साल की पढ़ाई कर लेने के बाद 2014 में वो जापान चले गए। पिछले आठ सालों से अजीत जापान में ही रह रहे हैं और वहीं पर मसाको को अजीत से प्यार हुआ और अब दोनों शादी के बंधन में बंध गए हैं। बाकी आप इस इंटरनेशनल जोड़ी के बारे में क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आगे की तमाम खबरों के लिए जनता जंक्शन देखते रहिए। धन्यवाद।